नमस्कार देखिए आज की सुरुवात हम करने जा रहे हैं शीर्षासन से पिछली वीडियो में हमने दिखाया था शीर्षासन किस तरह से करना होता है तरीके बताये थे और आज जो है सीखने के बाद किस तरह से करना होता है शीर्षासन को उस तरीके को देखा किस तरह से करना होता है इसे बता रहा है ज्यान देखें इसको और करें देखिए इस तरह से इंटर्लोग करने उलियों को और अपने मात्य के साइट का भाग बागना चिकाएंगे इस तरह से अगर साथ अगर देखिए पहली स्थिति यह है एक पह को सीधा करेंगे इस तरह से इस तरह से पंज्या मारे तन हुए स्लमान नकती से साथ चलती रहेगी और इसमें आप पादमासन में लगा सकते हैं लगाने तो इस तरह से देखिए इस तरह से देखिए इसको अटाएंदे इस तरह से करना होता है कई रोगों में पहले ही बताया हमने जैसे कि मेमोरी पावर बनाता है यह और हमारी बच्चों की अक्सर आखों की रोसनी उसको बढ़ाता है और हैट में भी लाब करता है और भी कई फायदें इसके तो आज हमने यह आपको चीज सासन करके दिखाया इसको करें लाब उठाएं बहुत बहुत धन्यवाद जैहिंद जैभारत बघ्चों की एपको प्रेंगर कर दो में अधिने अदिए और नाइए।